फिल्म में पुरान में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे बीते दशक की 10 बहतरीन बेस्ट इंडियन फिल्मों के बारे में ये लिस्ट मैंने अपनी परसनल फेवरेट फिल्मों पर बनाई है आशा करता हूँ कि आपको पसंद आएगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड हमारी लिस्ट में नंबर 10 पर है न्यूटन न्यूटन जो आई थी 2017 में न्यूटन एक कामेडी ड्रामा फिल्म है जिसे डिरेक्ट किया है अमित मसुर करने फिल्म की कहानी न्यूटन नामक एक विक्ति की है जो एक सरकारी अफसर है जिसे इलेक्षन की ड्यूटी पर अधिवासी इलाके में वोटिंग कराने के लिए बेज आ जाता है वहाँ पर उसे किस तरह का आनुभव आता है इस फर फिल्म की कहानी आदारित है फिल्म में इंडियन वोटिंग सिस्टिम, इंडियन डेमोकरसी पर कटाक्ष डाला गया है फिल्म में मुख्य भूमिका राजकुमार राव की है जीनों ने न्यूटन का कैरेक्टर निबाया है उनके आलावा फिल्म में पंकच द्रिपाटी और संजे मिश्रा की भी सायक भूमिकाय है न्यूटन फिल्म को हिंदी भाषा में बेस्ट फीचर फिल्म का राश्ट्य पूरसकार दिया गया था पंकच द्रिपाटी को नेशनल आवार्ड्स में स्पेशल मेंशन का एवार्ड दिया गया था न्यूटन फिल्म 2017 के आसकर के लिए भारत की तरफ से भेजी गई नंबर नौ पर है मराटी फिल्म फैंडरी फैंडरी फिल्म आई थी 2013 में जिसे डिरेक्ट के आए सहराट बनाने वाले डिरेक्टर नागराज मंजोले ने नागराज की यह पहली फिल्म थी फिल्म की कहानी जबया नाम के स्कूली लड़के की है जो निचली जाती से है उसे उपरी कास्ट की लड़की से प्यार हो जाता है जब एकी फैमिली का काम सुवर पकड़ने का है फिल्म में जाती व्यवस्ता, नीचले जाती में जीवन बिताने की कटिनाईया समाज का उनके प्रति देखने का दृष्टिकोन एक लड़के की अपिक्षाएं और जीवन का संगर्ष इन मुद्दों पर फिल्म में प्रकाश डाला गया है इस फिल्म के लिए नागराज मंजूले को बेस्ट डेब्यू डिरेक्टर का राष्टिय पुरसकार दिया गया था नमबर आठ पर है 2018 में आई फिल्म तुमबाड तुमबाड एक हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म थी फिल्म को डिरेट किया है राही अनिल बरवे और आनंद गांधी ने फिल्म 6 साल निर्मान में थी फिल्म में मुख्य किरदार में सोम शाह है जिनोंने इस रोल को निभाने के लिए 8 किलो तक अपना वजन बढ़ाया था फिल्म की कहानी 20 दशक के शुरुवाती दोर में घटित होती है कहानी एक परिवार की है जो शापित है हस्तर से किस तरह लालसा पीडी दर पीडी आगे बढ़ती जाती है इस पर आदारित फिल्म की कहानी है फिल्म की सिनेमेटोग्राफी, फिल्म की कहानी, सभी कलाकारों का पर्फॉर्मंस, फिल्म का आर्ट डिजाइन, इन सारी चीजों में फिल्म लाजवाब लगती है बारिश को भी फिल्म में एक पात्र की तरह यूज किया गया है साथवे नंबर पर है विशाल भारतवाज की फिल्म हैदर हैदर फिल्म शेक्सपियर की हैमलेट पर आदारी थे विशाल भारतवाज की यह तीसरी फिल्म है जो शेक्सपियर के किताबों पर आदारी थे इससे पहले उन्होंने मकबूल बनाई थी जो आदारी थी मैकबेद पर और ओमकारा जो आदारी थी ओथेलो पर फिल्म में शाहिद कपूर, तबू, श्रदा कपूर और केके मेनन की प्रमुप भूमिका हैं फिल्म की कहानी नब्बे के दशक के कश्मीर में घटी थे जो लापता लोगों पर आधारी थे हैदर फिल्म ने रोम फिल्म फेस्टिवल में पीपल चॉइस आवार्ड जीता था ऐसा करने वाली हैदर पहली भरतिय फिल्म थी इस फिल्म को राष्टिय पूरसकारों में बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर बिस्मिल गाने के लिए बेस्ट डायलॉग, बेस्ट कोरियोग्राफी, बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन, बेस्ट म्यूजिक डिरेक्शन के लिए आवार्ड दिया गया था नमबर छे पर है कन्नडा फिल्म तिथी, तिथी फिल्म आई थी 2015 में, जिसे डिरेक्ट किया राम रेड़ी ने, फिल्म की कहानी एक परिवार के तीन जेनरेशन की है, जो आपने घर के सबसे बुजूर्ग वेक्ति के मोत होने के बाद किस तरह का बरताव करते हैं, ये फिल 68 लियोकार्णो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में प्रदर्शित हुई, जहां पर इसने फिल्म मेकर्स आप दे प्रेजेंट कैटिगीरी में गोल्डन लियोपर्ड जीता था, 63 राष्टिय पुरस्कारों में इसने बेस्ट गन्नडा फिल्म का आवार्ड भी जीता था पांचवे स्थान पर है मराटी फिल्म कोर्ट, चैतन्य तामने द्वारा निर्देशित यह फिल्म आईती 2014 में इस फिल्म को साल का नैशनल आवार्ड फॉर बेस्ट फिल्म मिला था, भारत की ओर से आसकर के लिए ऑफिशियल सेलेक्शन किया गया था, फिल्म की कहानी एक स कोर्ट में आता है, फिल्म में भारतिय न्याय वेवस्था, कानून की जटीलता, कानून की कमजोरियां इसे वास्तविक अंदाज में प्रस्तूत किया गया है, चोथे नंबर पर है 2013 की रोमेंटिक ड्रामा फिल्म दे लंच बॉक्स, जिसे डिरेक्ट किया है रितेश बातर फिल्म में प्रमिक भूमिक आये है, इर्फान खान, निम्रतकर और नवाजुदिन सिद्धिकी की, फिल्म में इर्फान खान एक मिडल एज आदमी की भूमिका निभा रहे है, उनका कैरेक्टर एक नौकरी पेशा इंसान है, जिसकी बीवी नहीं है, उसको एक दिन डबबा वालों की तरफ से गलट टिफिन मिल जाता है, जिसने ये डबा भेजा है और इर्फान खान का कैरेक्टर के बीच चुटियों का सिलसिला शुरू होता है, ये नया रिष्टा कहां तक ले जाता है, ये फिल्म की कहानी है, फिल्म में इर्फान और नवाज की एक्टिंग और उनका क्राफ्ट पर किया काम आँखों को भाज आता है, नवाज का बात करने का तरीका निम्रत कवर के घर की उपर की आंटी आपको कहीं दिनों तक याद रह जाती है, हमारी लिस्ट में नंबर 3 पर है 2015 में आई फिल्म मसान, मसान जिसे लिखा है वरून ग्रोवर ने और डिरेट किया है नीरज घहावान ने, नीरज घहावान जिनोंने सेक्रेट गेम्स 2 को आनुरा कशब के साथ मिलकर को डिरेट किया है, यह उनकी पहली फिल्म थी, फिल्म में दो कहानिया बनारस के घाटों पर समानतर रूप से गटित होती है, एक देवी की कहानी जिसे उत्पिडन प्रेम का आर्थ इन मुद्धों पर प्रकाश डाला गया है, नंबर दो पर है क्राइम फिल्म गैंग्स अफवासेपूर पार्ट वन और पू, इस फिल्म को एक फिल्म के तवर पर ही बनाया गया था, पर कोई भी थेटर वाले पांच गंटा लंबी फिल्म अनुराक कशब, गैंग्स अफवासेपूर भारतिय सीनेमा के दृष्टी से एक मील का पत्तर साबित हुई, फिल्म की कहानी, फिल्म का डिरेक्शन, एक्टिंग, कॉस्ट्यूम, आर्ट डिजाइन, स्क्रिन प्ले, सिनेमेटोग्राफी, इन सभी विभागों में फिल्म अ ये फिल्म ही शायद इस दशक की सबसे बहतरिन फिल्म हो सकती है, ये फिल्म 2012 में टोरेंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टेयल में प्रदर्शीत हुई थी, जुलाई 2013 को ये इंडिया में रिलिज की गई, फिल्म बनाई थी आनन गांधी ने, फिल्म में तीन अलग-अलग कहानिया है, पहली जो है वो ब्लाइंड फोटोग्राफर की है, दूसरी कहानी एक जैन मौंक की है, और तीसरी एक मारवाडी व्यापारी की है, फिल्म में व्यक्ति का जीवन के प्रती नजरिया, जीवन और मृत्यू का आर्थ इन बातों पर गवर किया गया है, इस फिल्म में पांच-पांच मिनिट तक के सिंगल शॉट्स है, फिल्म का नाम थेशियस पैराडॉक्स पर आदारित है, थेशियस पैराडॉक्स कहता है कि अगर किसी चीज के पुर्जे एक-एक कर निकाल कर हर हिसा नया बदला जाए, तो क्या वो जो पहले थी, तो ये थी इस दशक कि हमारे हिसाब से दस बेस्ट फिल्म है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए, और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत बूलना